पलामू में मौसम का मिजाज बदला मौसम के बदले मिजाज के बीच बारिस शुरू ही और बारिस के दोरान आस्मान से बारिस की बुंदों के साथ मौत भी बरसी पस्मों को चारा खिला रहे अलग-अलग दो गाओं के लोगों की मौत हो गई हरियर गंठाना छेतर के रबदी और भौराह गाओं में ये घटना तब घटी जब महिला और पुरूस अपने अपने मोवेसियों को चारा खिला रहे थे इसी दोरान वजरपात हो गई इस वजरपात में 56 वर्सी बलराम यादव और मानमती देवी की मौत हो गई गटना के बाद परिजनों ने दोनों को अस्थानी अस्पताल में भरती करवाया जहां डॉक्तरों ने दोनों को मृत गोसित कर दिया हरियर गंठाना की पुलिस दोनों सव को पंचनामे के बाद दंते परिक्षन के लिए MMCH मेदनी नगर भेज दी इस गटना से ठीक एक दिन पहले हरियर गंठाना छेतर में हुवी बारिस से बचने के लिए पेंड के नीचे खड़े लोगों पर वजरपात हो गई थी जिसमें पांच लोग चपेट में आ गये थे और गंभीर रूप से घायल हो गये थे पलामू में वजरपात में अब तक करीब एक दरजन लोगों की मौत हो चुकी है मौसम विभाग की ओर से लगातार इस तरह की हो रही का टाउं को लेकर अलर्ट जारी किया जा रहा है मौसम विभाग की माने तो 31 जुलाई तक जहारखंड में हलके से मध्यम दरजे की बारिष की संभावना है इस दोरान मेग गरजन के साथ वजरपात की भी आशंका है इसे लेकर मौसम विभाग ने एलो एलर्ट जारी किया है